हेलो फ्रेंट जैसे कि मैंने आपको लाश वीडियो में बताया है मम्मी अभी घर पर आई है और मम्मी के जो अचार होते हैं वो बहुत ही फेमस रहते हैं और लोगों को बहुत जादा फसंद आते हैं तो अभी चल रहा है गोवी का सीजन तो मैंने सोचा क्यों ना मम्मी से रेसिपी ले ली जाए गोवी के अचार बनाने की मम्मी का जो गोवी का अचार होता है बहुत ही ज्यादा ही यम्मी होता है तो आज मम्मी आपको बताएंगी कि गोवी का अचार घर पर बहुत ही असानी से बिना धूपके भी आप बना सकते हैं और मिंटों में बनकर तयार हुजाता है तो कैसे बनता है मैंने प्रोसेस पूरो पहले भी देखा हुआ है मम्मी का लेकिन मैंने सोचे क्यों ना मम्मी से ही शेयर करवाया जाए ताकि आप लोगों को एक ऑथैंटिक और इजी रेसिप दंठल भी हम अटा रहे हैं अज सीखे देंटल अटा दिया अब इसको हम चोटे-चोटे पीसों में काटेंगे अब मैंने इसको चोटे-चोटे पीसों में काट दिया है अब इसको हम अच्छी तरह से दो तीन पानी दोलेंगे अब हमने अच्छी तरह से इसको तीन पानी स दोलिया अधिये बिल्कुल साफ होगो अभिसको हम बॉल करेंगे और हलका बॉल करके ज्यादा मतलब इसको गलाना भी नहीं है अगोने पानी इसमें लेनिया कडाही में अभी थोड़ा गरम हो जाएगा पानी तब उसमें हम गोवी डाल देंगे जिससे वह गोवी इसमें करें। मैं देर एक चब्मच नऒख डाल दिये अन्दी और नवख दोनों मिला दिये। मिला के फिर अभिक उपारावर कर दे ले इसमें जिछळे भवल जाये त्थी तरह Spaß है है और इसको हम ने भारध डिया है और यसमें बायल आगया पल गया हुआ इसमें भाल ड़कन हम ठाटा देते हैं और वह भी को हम इसको पानी से अठापट बाहर निकाल देते हैं, इसको हल्का ही पकाना होता है, ताकि यह अचार सही रहेगा पूटेगा नहीं और फूल फूल से बने रहेंगे, ज्यादा पकने से तूट जाते हैं, जो जो अबाल नेते हैं अव्का, तो इ अब इसको अमने पाने से निकाल लिया है, अब इसको हम धोप में या दो गंटे या तो पंके के नीचे में सुखाएंगे, जिससे जब इसका पानी मर जाता है तो ये खराब नहीं होता है, इसमें जो पानी रहेगा तो उसे सिर्फ गोवी खराब होते हैं, अगर इसका पानी पानी जएसे जब डाल खाएंगे, जब बर जाएगा तो ये बिलकुल खराब नहीं होगा, चाहे कितने दिन दें कि रखे रहे हैं आप, अब ये वोवी हमने दो गंटे तक धोप में सुखा लिया है, अब इसका पानी बिलकुल मर गया है, अब हम मसाले बोन लेते हैं ये मेधी, चमश हमके षान joue मेधी देलान लिया, ऐसको रौन रहे, मेधी भ़ुनिया, इदो के वतार लिया है, तो यह चम्श चब मेधी देलला, मेधी चमश डाल रहे है, यह से चमश गार करें हैं, आजवान बढ़ अनदार नहीं है, अब डालनें एड़्स हम धाल लिया है। अंब इसको हम ढोन लेंगे। वब्च भी ढुन गआ है। आप लंक हम बुदीए लड़्स ना लिया बर लें आनने अब हम इसको बुब देंगे हैं. है यह हमने देर्श कमच जीरा ड़ा धा एक भी ढूने देंगे। अब एक चम्मच हमने ये राई ले लिया है अब इसको भी बोल लेते हैं अलका सा इसके ज़्यादा नहीं बोलेंगे अब ये राई बोल गया है इसको हम उतार देते हैं अब एक चम्मच हमने ये कलोजी ले लिया है अब इसको भी हम बोल लहें अब एक चम्मच हमने ये अब आपको फटोरे में निगाल दे रहे हैं, अब इसको अलग रखना है, यह पीछना नहीं है, अभी अब ने चाहर जमत धन्या ले लिया है, खड़ा धन्या, अब भून लेते हैं, अब यह वाना धन्या भी भून गया, अब अब निकाल लेंगे, अब यह सारे मसाले हमने बॉन ली है, अब इसको यकजाता ठंडा करके, फिर इसको हम मैकčी में पीस लेंगे, और इसको हम भूत ज्यादा बारिक नहीं करेंगे, इसमें तोड़ा दरदा ही रखेंगे, जिससे दरदा रहता है, तो इसमें टेस्ट ज़्यादा आता है, अब हम गोभी को मोड मेंद पीसने के लिए आसा ही दरदा पीसने चाहिए जिससे ही बढ़ियां बने अब जुआ अब गोभी को इस गोड में डाल दे रहें अग इसमें हम मसाला मिंक्स करें ग collaborative कलोंजी है जो इसको साबूत रखना था तो इसको मैंने ये एक चम्मच कलोंजी लिया था अब इसको हम साबूत इसमें डाल रहे हैं जब आदा शमच नीम हें किसमेरी लाल मिर्श डॉलदे रहे हैं जात ए मिन है। इस थाटने है कि खाना उले स्वाधन मशा डालें कुड़तें ताप। अब इसको हम इसमें डाल दे रहे हैं, तेल हम इसमें इतना डालना है, जिससे की ये गुवी जो है, वहां तेल के अंदर डूब जाए, और इसको हमने गरम करके ठंधा किया है, उसके बाद हम इसमें डाल रहे हैं, दो आने तक गरम किया है, अब इसको हमने ठंधा करके अब अब अधेश्च स्पेज सिरका अब इसको हम इसमें डाल दे रहें इसको डालने से अचाज जलसी खराब नहीं होता है और इसकी लाइब बढ़ जाती है अब अल्याव में जिसमें हमी डाल दिया तो डाबे लाओं दोयो के साफ हाथ और हम बातन के वहाएं यह फिफित यहिता में नोगेगा और इसमिए निकाल пошीख कभिए इसमें कभी और निकालना चाहें तो शूख अबो चाहे ही और हात जेकी काले जिससे ये कभी साल भर भी खराब ना हो सके जार में डालने के बाद अगर इसने कम नम जिससे तेल कम लगे तो थोड़ा और उसी इसाब से थोड़ा और गरम करके और फिर उसको ठंडा करके फिर उसने डाल दिया जाएगा और इसको बनने के बाद में बीच बीच में थोड़ा अगर दूप जैसे होता है गाद गंडा कहीं दूप आती है तो उसमें थोड़ा सा रख देना जिस एक दम बढ़िया बन जाएगा ही फिर खराम होने का कोई चांस नहीं रहेंगा चनिये अब यह अचार मुला बिल्कुल आप इसके बाद आप इसको थोड़ा बीच बीच में धूप दिखाते रहना जिससे लंबे समय तक धर कहा सकते हैं इसको जिए दिन दो दिन देखेंगी जब नीचे वह भी थोड़ा गल जाती है तो नीचे को हो जाएगा तो तेल उपर आजाएगा गर उपर नहीं आता है तो आप थोड़ा सा तेल गरम करके वैसे ही जब उसमें धूगा निकलने लगे तो ठंडा करके और थोड़ा उसमें उसी साफ से जितना उसको चाहिए होगा डाल देदा जिससे फिर वह भी उसमें डूप जाएगी तो फिर यह कभी भी खराब नहीं होगा इसके कभी भी न आपको पसंद आई हो तो हमने इतनी मेहनत से बना रख किया इसको लाइक करना मत भूलना अब इसको रख दे रहे हैं अब इसको रख देंगे